नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका आध्यात्मिक दोस्त आचार्य मोहित और VEDSAR SANSAR में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, हमारा यह वीडियो सीरीज नवग्रहों के पीड़ा हेतु किस प्रकार के औषधीय स्नान होने चाहिए उसके ऊपर है। हमने इसके पूर्व के वीडियोस में सूर्य, चंद्रमा तथा मंगल ग्रह से रिलेटेड यदि कोई पीड़ा हो तो उसका क्या औषधीय स्नान होना चाहिए, इसके ऊपर हमने बात किया है। साथ ही हमने नौ ग्रहों के पीड़ा हेतु भी एक स्नान बतलाया था आपको, और आज हम बात करेंगे बुध ग्रह से रिलेटेड कोई भी पीड़ा हो तो आपको किस प्रकार का स्नान करना चाहिए, किस विधि से करना चाहिए, कितने दिनों तक करना चाहिए ताकि बुध ग्रह की पीड़ा से निवारण हो सके। दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बतलाना चाहूँगा, यह उपाय 100% ऑथेंटिक है, शास्त्रों से निमित्त है। जिस प्रकार Jyotish Shastra में किसी भी ग्रह की पीड़ा से मुक्ति हेतु अनेक प्रकार के पूजन, मंत्र जप, दान, ग्रह जनित शांति तथा अनेक प्रयोग बतलाए गए हैं, साथ ही रत्न, रुद्राक्ष, यंत्र, कवच आदि धारण करने को बतलाया गया है। उसी प्रकार क्या आप जानते हैं कि Jyotish Shastra के प्रवर्तकों ने ग्रह जनित औषधीय स्नान भी अपने ग्रंथों में वर्णित किया है? और यह औषधीय स्नान बहुत ही ज़्यादा गुप्त, रहस्यमय और शीघ्र प्रभावी उपायों में से एक है। और वीडियो के अंत में मैं आपको यह भी बतलाऊंगा कि किस प्रकार कोई भी औषधीय स्नान किसी ग्रह जनित पीड़ा को हर सकता है, साइंटिफिक रीजन क्या है उसका। दोस्तों, औषधियों का संबंध वेदों से है, क्योंकि हमारे सनातन परंपरा में औषधियों की उपयोगिता बहुत ही सनातन काल से की जा रही है, क्योंकि इसका वर्णन वेदों में मिलता है। और आयुर्वेद को, जो कि औषधियों की पढ़ाई है, आयुर्वेद एक ऐसा शास्त्र है जिसमें सभी प्रकार के औषधि और उसके विशेषता और उसकी उपयोगिता के वर्णन दिए हुए हैं। और यह आयुर्वेद वेद से ही निकला हुआ है, इसे पांचवां वेद भी कहते हैं। और यह जो Jyotish Shastra है इसे भी छठा वेद कहा गया है, यह भी वेदांग है, अर्थात वेदों से ही निकला हुआ है। अतः आयुर्वेद और Jyotish Shastra का बहुत ही गहन संबंध है। कई बार कई ग्रहों के शांति हेतु औषधि के मूल या फिर किसी भी वृक्ष के मूल पत्र आदि को धारण भी करवाया जाता है। उसका रीजन यही है औषधियों का बहुत ही अटूट संबंध ग्रहों से है, Jyotish Shastra से है और इस प्रकार के औषधीय स्नान शास्त्रों में वर्णित है, लेकिन आज के समय में यह लोप मात्र हो गया है। इसके पीछे कई रीजंस हो सकते हैं, जैसे कि आयुर्वेद का लोप हो जाना। जिस पैमाने पर हमारे भारतवर्ष में आयुर्वेद का उपयोगिता होता था, जिस तरह से यह शास्त्र डेवलप था, उन्नत था, उस प्रकार से आज के युग में नहीं रहा। तो यह भी एक रीज़न है कि Jyotish Shastra से जो वह आयुर्वेद का कनेक्शन था वह हट सा गया है। और दूसरा रीज़न यह भी है क्योंकि यह उपाय औषधीय स्नान बहुत ही ज़्यादा कम खर्चीला है, तो शायद इसके पीछे बड़े-बड़े बिजनेसमैन का भी हाथ है, सोच है। पर जो भी हो, इस गैप को फुलफिल करते हुए मैं आपके समक्ष यह उपाय लेकर प्रस्तुत हुआ हूं। आइए हम बात करते हैं बुध ग्रह की पीड़ा से निवारण हेतु को किस प्रकार के औषधीय स्नान आपको करने चाहिए। तो यदि आपके कुंडली में बुध ग्रह खराब चल रहे हैं या फिर बुध की कोई मारक दशा चल रही हो, त्वचा से रिलेटेड कोई रोग हो, कोई एलर्जी हो या फिर कोई अन्य पीड़ा हो जो कि बुध ग्रह से जनित हो, अर्थात कि बुध से रिलेटेड कोई भी समस्या हो, तो आप इस औषधि स्नान को कर सकते हैं। तो यह स्नान बतलाने से पहले आप सभी से अनुरोध करना चाहूँगा, यदि आप हमारे चैनल में न्यू हैं तो कृपया हमारे चैनल को Subscribe करें, हमारे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, Share करें और इसी प्रकार के इंटरेस्टिंग वीडियोस को देखने के लिए हमारे प्लेलिस्ट को अवश्य विजिट करें। तो आइए पहले हम जानते हैं औषधियाँ कौन-कौन सी हैं। 12 प्रकार के औषधि का वर्णन शास्त्रों में मिलता है। यह 12 प्रकार के औषधियों को आपको पहले व्यवस्थित कर लेना है और हम फिर बतलाएंगे कि किस प्रकार से इस स्नान को आप कर सकते हैं। तो औषधियों के नाम हैं चावल, नॉर्मल चावल आपको लेना है। पहला है चावल, दूसरा है शहद, तीसरा है पीला सरसों, जो पीली सरसों आपके किचन में होती है वही सरसों को लेना है। चौथा है गोबर, गौ का गोबर चाहिए। पांचवा है गोरोचन, शुद्ध गोरोचन। छठा है ऋतुफल, जिस भी ऋतु में आप यह स्नान करने जा रहे हैं उस ऋतु में जो भी फल उपलब्ध हो सकता है वह फल आप ले सकते हैं, या फिर वैसे फल ले सकते हैं जिसका बहुत ही सरलता से जूस निकल जाए। सातवां है मोती रत्न, मुक्ता रत्न, कोई भी मोती आप ले सकते हैं। आठवां है स्वर्ण, सोना, नौवां है हरड़। छोटी हरड़ या बड़ी हरड़ आती है मार्केट में, किसी भी औषधालय में आपको प्राप्त हो जाएगा, आप वहां से वो हरड़ ले लें। दसवां है बहेड़ा। हरड़ के साथ ही बहेड़ा यूज़ किया जाता है, यह त्रिफला में आता है। आप डायरेक्टली त्रिफला भी ले सकते हैं क्योंकि ग्यारहवां आंवला है, तो आपको त्रिफला लेना है जो कि सम मात्रा में मिश्रित हो। और बारहवां है पान पत्ता। तो यह बारह वस्तुएं आपको लेनी है, बहुत ही सरल है, ये सभी वस्तुएं आपको बहुत ही इजीली प्राप्त हो जाएगा। मैं फिर से बतलाता हूं बारह वस्तुओं के नाम। चावल, शहद, पीली सरसों, गोबर, गोरोचन, ऋतुफल, मोती, स्वर्ण, हरड़, बहेड़ा, आंवला और पान पत्ता। यह बारह वस्तुएं हैं जो कि औषधि के नाम हैं। इन वस्तुओं को आपको कलेक्ट कर लेना है। अब मैं बतलाता हूं कि इस स्नान को आप कब करें और किस प्रकार से करें। तो चूंकि यह स्नान बुध ग्रह के पीड़ा के शमन हेतु है, इसलिए इस स्नान को आप प्रथम बुधवार से प्रारंभ कर सकते हैं और प्रत्येक बुधवार तथा बुध के नक्षत्र में आपको यह स्नान को करना है। और इस स्नान के प्रभाव को देखने के लिए आप मिनिमम ग्यारह स्नान अवश्य करें, ग्यारह, इक्कीस और पैंतालीस। जो परम इसका संख्या बतलाया गया है वह पैंतालीस स्नान है। तो प्रत्येक बुधवार तथा बुध के नक्षत्र को मिलाकर आप पैंतालीस स्नान कर सकते हैं। बुध के नक्षत्र हैं अश्लेषा, ज्येष्ठा और रेवती नक्षत्र। जिस भी दिन अश्लेषा, ज्येष्ठा या फिर रेवती नक्षत्र हो, कोई भी वार हो, उस दिन आप स्नान कर सकते हैं और प्रत्येक बुधवार को साथ में कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं इस स्नान को किस क्रिया से करना है, किस प्रकार से करना है। तो शास्त्रों में जो सबसे बेस्ट विधि बतलाई गई है वो इस प्रकार है कि जिस भी दिन आपको स्नान करना है उससे एक दिन पूर्व रात्रि में सभी वस्तुओं को किसी पात्र में जल में भिगो कर रख दें और दूसरे दिन उसे अच्छे से पीस कर कूट कर उसका रस निकाल लें और उस रस को आपको शुद्ध जल में डालकर और उस जल से आपको स्नान करना है। इसके लिए कोई भी मंत्र आदि चीज़ें कुछ नहीं करनी है, बस आपको सिंपली स्नान करना है। ये एक बहुत ही साइंटिफिक उपाय है, इसके पीछे बहुत ही डीप रीजन छिपा हुआ है, हम इसके ऊपर भी बात करेंगे। और दूसरा तरीका यह हो सकता है कि आप सभी वस्तुओं को एक साथ मिलाकर कूट पीस कर अच्छे से फाइन पाउडर बनाकर रख लें।
और जिस भी दिन स्नान करना हो उससे एक दिन पूर्व उस पाउडर को दो चम्मच लगभग दस ग्राम पाउडर को आपको जल में भिगो देना है और उसे दूसरे दिन जल में मिलाकर स्नान कर सकते हैं। अब इसमें जैसे कुछ वैसे वस्तुएं हैं जिसे पाउडर नहीं किया जा सकता, जैसे कि शहद, मोती रत्न, सोना, तो इन वस्तुओं को आप जिस दिन स्नान करना है उस दिन भी अपने जल में मिला सकते हैं। जैसे कि शहद को भी आप जल में मिला सकते हैं और जो मोती और स्वर्ण है इस दोनों चीज़ को आप जल में डाल लें और स्नान करने के बाद पुनः इसे निकाल कर रख लें और जब भी दूसरा स्नान आपको करना हो तो उसमें पुनः उसी मोती और स्वर्ण को यूज़ कर सकते हैं। बाकी एक गोबर है जो आपको शुद्ध और ताज़ा गौ का गोबर लेना है। बाकी सभी वस्तु आप पीसकर पाउडर बना सकते हैं। पान पत्ता को भी आप छांव में सुखाकर उसे पाउडर बनाकर रख सकते हैं। तो दोस्तों, आशा करता हूं आपको यह उपाय समझ में आ गया होगा। अब हम बात करते हैं कि यह उपाय का वर्किंग प्रिंसिपल क्या है, किस प्रकार से यह उपाय काम करता है, क्योंकि किसी भी उपाय को साइंटिफिक रूप से समझना और तब करना तभी पूर्ण फल प्राप्ति होती है, क्योंकि वह आप जान रहे हैं उसके बिहाइंड के साइंस को। तो कोई भी इंसानी शरीर है, उस शरीर के पीछे पांच शरीर छिपे हुए हैं। कुल मिलाकर आपके पांच शरीर हैं, तब आप एक फिजिकल फॉर्म है आपका। वह पांच शरीर के मैं नाम बतलाता हूं। पहले पहला शरीर है अनामय कोश, दूसरा है प्राणमय कोश, तीसरा है मानोमय कोश, चौथा है विज्ञानमय कोश और पांचवा है आनंदमय कोश। यह अलग-अलग कोश है, अर्थात अलग-अलग शरीर है, और यह जब पांच कोश एक साथ मिलते हैं तो आपका फिजिकल शरीर बनता है। तो यह जो हम स्नान करते हैं, क्योंकि इसमें कई सारे अलग-अलग औषधि है, प्रत्येक औषधि का अपना गुण, अपनी ही विशेषता होती है, अपना ही केमिकल होता है। जब हम उसे रात भर भिगोते हैं पानी में तो उनके मध्य आपस में ऐसे केमिकल रिएक्शन होते हैं जो आपके शरीर में प्रेजेंट बुध तत्वों को कंट्रोल कर सकता है, बैलेंस कर सकता है। जिस प्रकार आप जानते होंगे कई सारी ऐसे औषधि हैं जो कि शरीर में प्रेजेंट रेडिएशन या फिर किसी प्रकार के रेडिएशन को हर सकता है, समाप्त कर सकता है। तो उसी प्रकार इन औषधियों में इस प्रकार की शक्ति होती है जो कि आपके ग्रहों के पीड़ा को हर सकता है। तो ये तो बिल्कुल डीप साइंस है।
मैंने बस रेफरेंस के लिए आपको यह समझा दिया कि आपको समझ में आ जाए। तो दोस्तों, यह था मेरा विश्लेषण। यदि आपकी कुंडली में बुध ग्रह से पीड़ा आपको प्राप्त हो रही है तो आपको कौन सा औषधीय स्नान करना चाहिए और आपको किस प्रकार से करना चाहिए। यदि आपके कुछ भी डाउट्स हैं, कुछ सुझाव हैं, तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, या फिर आप जिस विषय में वीडियो देखना चाहते हैं उन विषयों को भी आप कमेंट में लिख सकते हैं। हम उस कमेंट को शीघ्र से शीघ्र एड्रेस करेंगे। वीडियो समाप्त करते करते आप सभी से अनुरोध है, हमारे प्लेलिस्ट को अवश्य विजिट करें और यदि आप किसी भी प्रकार की समस्या से जूझ रहे हैं और उसका समाधान Jyotish Shastra के माध्यम से चाहते हैं तो आप हमारे से कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारा Contact Details आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। हम मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।